नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल नॉलेज पंडित पर। वंदे मातरम, जय हिंद। दोस्तों, हम आज के इस वीडियो में करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस के 60 एमसीक्यू क्वेश्चंस कवर करेंगे। अगर आपका करंट अफेयर्स तैयार है तो पूरा वीडियो देखिए और चेक करिए कितने क्वेश्चंस आप इनमें से सही कर पाते हैं। लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को फॉलो करते हुए 60 प्रश्न सेट किए हैं मैंने। सारा वीडियो आप ध्यान से देखिए और चेक करिए कितने क्वेश्चन आप बना पाते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करिएगा अपने ग्रुप में, अपने दोस्तों को भी हमारे चैनल से जोड़िएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है? हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा आईआईटी युवा ट्वेंटी परामर्श की मेजबानी करेगा? तो यह कॉन्क्लेव है, सम्मेलन है युवा ट्वेंटी। हाल ही में कौन सा आईआईटी युवा ट्वेंटी परामर्श की मेजबानी करेगा? तो आईआईटी कानपुर युवा, आईआईटी कानपुर जो है युवा ट्वेंटी परामर्श की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने नया ऑफेक थर्टीन जासूस सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? कौन सा देश है जिसने नया ऑफेक थर्टीन जासूसी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? तो इजराइल वह देश है जिसने ऑफेक थर्टीन जासूसी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मिर्ची चावल मिर्ची चावल को जीआई टैग मिला है? हाल ही के किस राज्य के मिर्ची चावल को जीआई टैग मिला है? तो बिहार राज्य के मिर्ची चावल को जीआई टैग मिला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस शहर ने अपनी सड़कों पर ई स्कूटर चलाने पर प्रतिबंध लगाया है? कौन सा वह शहर है जिसने अपनी शहरों पर, अपनी शहरों की सड़कों पर ई स्कूटर चलाने पर प्रतिबंध लगाया है? तो पेरिस, पेरिस शहर ने अपनी सड़कों पर ई स्कूटर चलाने पर प्रतिबंध लगाया है। हाल ही में कौन सा देश अमेरिका से हेल फायर मिसाइल और एम के फिफ्टी फोर टॉर्पीडो खरीदेगा? हाल ही में कौन सा देश अमेरिका से हेल फायर मिसाइल और एम के फिफ्टी फोर टॉर्पीडो खरीदेगा? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भारत वह देश है जो अमेरिका से हेल फायर मिसाइल और एम के फिफ्टी फोर टॉर्पीडो खरीदेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया ने किसे अपना एमडी नियुक्त किया है? सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया ने किसे अपना एमडी नियुक्त किया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा केची केनिची उमेदा। केनिची उमेदा उन व्यक्ति का नाम है जिसको सुजुकी मोटरसाइकिल ने इंडिया में अपना नया एमडी नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने बड़े निवेश को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस लॉन्च किया है? कौन सा देश है जो बड़े निवेशकों को अपने देश में आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस प्रोग्राम लॉन्च कर रहा है? तो बहरीन वह देश है जो बड़े निवेशकों को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस नामक योजना लेकर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया गया? हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया गया? तो हर साल 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में सरकार ने किस राज्य की सभी ग्राम पंचायतों में सोशल ऑडिट सफलतापूर्वक आयोजित किया है? तो कौन सी वह राज्य सरकार है जिसने अपने राज्य की सभी ग्राम पंचायतों में सोशल ऑडिट सफलतापूर्वक आयोजित किया है? तो जम्मू कश्मीर राज्य सरकार ने अपनी सभी ग्राम पंचायतों में सोशल ऑडिट सफलतापूर्वक आयोजित किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस स्टार्टअप ने थ्री प्रिंटेड क्रायोजेनिक इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो स्टार्टअप जिसने थ्री प्रिंटेड क्रायोजेनिक इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, स्काई रूट एरोस्पेस इस कंपनी का नाम है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने व्यापारियों के लिए डिजिटल दुकान व्यवसाय प्रबंधन समाधान पेश किया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस बैंक ने व्यापारियों के लिए डिजिटल दुकान व्यवसाय प्रबंधन समाधान पेश किया है? तो Axis bank option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। किसने एफ आई सी सी आई महिला संगठन की चालीसवीं अध्यक्ष का पदभार संभाला है? तो फिक्की की महिला संगठन की चालीसवीं अध्यक्ष का पदभार सुधा शिवकुमारन जी ने, सुधा शिवकुमार जी ने संभाला है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई भी महिला से रिलेटेड क्वेश्चन जो भी नियुक्ति होती है वो एग्जाम में पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गर्मी को मात देने के लिए कूल रूफ पॉलिसी शुरू की है? कौन सी राज्य सरकार है जिसने गर्मी को मात देने के लिए कूल रूफ पॉलिसी शुरू की है? तो तेलंगाना राज्य की सरकार ने गर्मी को मात देने के लिए कूल रूफ पॉलिसी शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वित्त वर्ष 2022-23 में प्रत्यक्ष कर संग्रह में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है? तो वित्त वर्ष 2022-23 में प्रत्यक्ष कर संग्रह के मामले में पच्चीस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की विश्व प्रसिद्ध सोहली पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? कौन से राज्य की विश्व प्रसिद्ध बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? इंपॉर्टेंट है, जीआई टैग ये जम्मू कश्मीर की है बसोहली पेंटिंग, जिसको जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने पहले रक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? भारत और कौन से देश ने पहले रक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा भारत ने ये हस्ताक्षर रोमानिया के साथ में किए हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने संगीतकार और पॉप पायनियर यूइची सकामोटो का निधन हुआ है? तो कौन से देश के संगीतकार और पॉप पायनियर हैं जिनका नाम है यूइची सकामोटो, जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो इन ये जो है जापान से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पूर्वोत्तर क्षेत्र में बिजनेस ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी की है? इनमें से वह कौन सा राज्य है जिसने पूर्वोत्तर क्षेत्र में बिजनेस ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी की है? तो नागालैंड वह राज्य है जिसने पूर्वोत्तर क्षेत्र में बिजनेस ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैंक ने एफ वाई ट्वेंटी फोर में भारत की जीडीपी वृद्धि दर, फाइनेंशियल ईयर 24 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो फाइनेंशियल ईयर 24 में विश्व बैंक ने भारत की जीडीपी वृद्धि दर जो है 6.3% रहने का अनुमान लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अनुमानित टीबी मामलों के लिए खुद का मॉडल विकसित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? हाल ही में अनुमानित टीबी मामलों के लिए खुद का मॉडल विकसित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो भारत दुनिया का पहला देश बन गया है जिसने टीबी को जड़ से ख़त्म करने के लिए एक मॉडल बनाया और उस मॉडल पर वह कामगर सिद्ध हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने लुआ चारी पहनकर अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो को फतह किया है? किसने लुआ चारी पहनकर अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो को फतह किया है? तो लुआ चारी पहनकर Anjali Sharma, option number right answer हो जाएगा। अंजलि शर्मा ने माउंट किलिमंजारो को फतह किया है। ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा अंजलि शर्मा जी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा आपके सामने। हाल ही में किस देश के राजा जिग्मे नामग्याल वांगचुक तीन दिवसीय भारत की यात्रा पर आए हैं? कौन से देश के ये राजा हैं जिनका नाम है जिग्मे नामग्याल वांगचुक, जो कि तीन दिन की भारत यात्रा पर आए हैं? तो ये भूटान के राजा हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो हर साल 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाते हैं।
हाल ही में चीन ने किस भारतीय राज्य में 11 स्थानों के नाम बदलने की घोषणा की है? हाल ही में चीन ने किस भारतीय राज्य में 11 स्थानों के नाम बदलने की घोषणा की है? तो चीन ने अरुणाचल प्रदेश भारतीय राज्य में जो 11 नामों को बदलने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, हाल ही में फ्रांस ने बॉस्टिल परेड में किसे आमंत्रित किया है? फ्रांस ने बॉस्टिल परेड में किसे आमंत्रित किया है? तो माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को फ्रांस ने बॉस्टिल परेड में आमंत्रित किया है। हाल ही में किस देश ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बिना मतपत्रों का उपयोग करके आम चुनाव होने के लिए बात कही है? तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बिना मतपत्रों का उपयोग करके आम चुनाव होने की बात जो है बांग्लादेश ने कही है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर होगा। किसे 2023 के लिए टाइम 100 रीडर पोल का विजेता चुना गया है? तो 2023 के लिए टाइम 100 रीडर पोल का विजेता शाहरुख खान को चुना गया है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच कहाँ पर आयोजित हुआ? इंपॉर्टेंट है। हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच कहाँ पर आयोजित हुआ? तो संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच ये अंडमान और निकोबार में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स द्वारा जारी अरबपतियों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो फोर्ब्स द्वारा जारी अरबपतियों की सूची में Bernard Arnault, option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बर्नार्ड अर्नोल्ड इंपॉर्टेंट है, फोर्ब्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अरबपतियों की सूची में बर्नार्ड अर्नोल्ड जो है शीर्ष पर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किस राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का निधन हुआ है? तो जगरनाथ महतो ये शिक्षा मंत्री थे झारखंड राज्य के। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही की आई डब्ल्यू टी ओ की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में वैश्विक व्यापार कितने प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में वैश्विक व्यापार जो है 1.7% बढ़ने का अनुमान है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। किस देश को पुरुषों के अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी से हटा दिया गया है? तो पुरुषों के अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी से पेरू देश को हटा दिया गया। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में भगवान हनुमान जी की चौवन फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो भगवान हनुमान जी की चौवन फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण गुजरात राज्य में हुआ है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में नाडा ने भारोत्तोलक संजीता चानू पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया है? तो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने भारोत्तोलक संजीता चानू पर प्रतिबंध जो लगाया है ये चार साल का लगाया है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही की जारी फीफा रैंकिंग में शीर्ष पर कौन है? फीफा की रैंकिंग जो आई है हाल ही में, शीर्ष पर कौन सा देश है? तो अर्जेंटीना फीफा की रैंकिंग में शीर्ष पर है। नेक्स्ट है, किसने राष्ट्रीय राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है? राष्ट्रीय राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में Kalikesh Narayan, option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। कलिकेश नारायण ने कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पहली महिला सहकारी निधि महिला निधि की शुरुआत की है? तो हाल ही में राज्य सरकार राजस्थान की है जिसने पहली महिला सरकारी निधि जिसका नाम है महिला निधि, इस योजना की शुरुआत की है। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया? तो हर साल विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने कहां पर दो दिवसीय गज उत्सव का उद्घाटन किया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने गज उत्सव जो है असम में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, देखिए गज उत्सव एग्जाम में पूछा जाएगा, ये असम में इन्होंने उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट किसे घोषित किया गया है? तो दुनिया का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट जो है हर्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा एयरपोर्ट को घोषित किया गया है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य के नागरी दूबराज चावल को जीआई टैग मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नागरी दूबराज चावल छत्तीसगढ़ राज्य का है जिसे जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट है, आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी क्रिकेट में अंपायर बनने वाली पहली महिला कौन है? तो ICC men's T twenty international cricket में अंपायर बनने वाली पहली महिला जो है किम कॉटन है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। किस राज्य की वुड कॉर्निंग को जीआई टैग मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वुड कॉर्निंग को जीआई टैग मिला है तो ये लद्दाख से संबंधित है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसे युवा यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार मिला है? तो युवा यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार डॉक्टर नित्या अब्राहम को मिला है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में वित्त वर्ष 2022-23 में जीआई टैग सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो 2022-23 में सबसे ज़्यादा जीआई टैग जो है केरल राज्य के उत्पादों को मिले हैं। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, एप्पल इंक कहाँ अपना पहला भारतीय स्टोर खोल रहा है? तो एप्पल इंक अपना पहला भारतीय स्टोर मुंबई शहर में खोल रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति को पोलैंड का शीर्ष पुरस्कार मिला है? तो राष्ट्रपति पोलैंड का शीर्ष पुरस्कार यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं जिन्हें मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने लोकतंत्र प्रहरी सम्मान अधिनियम को निरस्त कर दिया है? तो यहाँ पर राज्य सरकार का नाम जिसने लोकतंत्र प्रहरी सम्मान अधिनियम को निरस्त कर दिया है Himachal Pradesh. Option number B सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी सहित कितने भारतीय खिलाड़ियों को मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब ने आजीवन मानद सदस्यता प्रदान की है? तो मैरी लोबोन क्रिकेट क्लब ने आजीवन मानद सदस्यता जो है महेंद्र सिंह धोनी सहित पाँच सदस्यों को प्रदान की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग के लिए निर्वाचित हुआ है? तो संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग के लिए भारत निर्वाचित हुआ है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। होंडा मोटर ने किसे अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो होंडा मोटर ने सुत्सुम ओटानी, राइट आंसर हो जाएगा, सुत्सुमु ओटानी को अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री एहूद बराक ने देश के पास परमाणु हथियार होने की पुष्टि की है? तो एहूद बराक ये पूर्व प्रधानमंत्री हैं इजराइल के, जिन्होंने देश में परमाणु हथियार होने की पुष्टि की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया गया? तो विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को मनाया गया। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। खाद्य और औषधि प्रशासन ने कहाँ पर ईट राइट मिलेट मेला आयोजित किया है? तो खाद्य और औषधि प्रशासन ने ईट राइट मिलेट मेला जम्मू में आयोजित किया था। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, यूनिक क्वेश्चन है क्योंकि। ईरान ने कहाँ आठ वर्षों में पहला राजदूत नियुक्त किया है? ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ईरान ने आठ वर्षों में यूएई में पहला अपना राजदूत नियुक्त किया है। कौन सा राज्य कोप इंडिया एक्सरसाइज की मेजबानी करेगा? इंपॉर्टेंट है, देखिए लगातार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आ रहे हैं। तो कोप इंडिया एक्सरसाइज की मेजबानी पश्चिम बंगाल राज्य करेगा। नेक्स्ट है, किसने नई पुस्तक गांधी सियासत और सांप्रदायिकता लिखी है? इंपॉर्टेंट है, देखिए बुक एंड ऑथर। तो गांधी सियासत और सांप्रदायिकता पीयूष बाबेल ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो न्याय के मामले में इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कर्नाटक राज्य शीर्ष पर रहा। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। किसे फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किरण नादर जी को, किरण नादर जी फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले भारतीय हैं। राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका आज का प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। क्या रहा स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें ग्रुप में अपने, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे हर दिन के वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों, मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए 50 जी के एमसीक्यू क्वेश्चंस का प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं, टेस्ट सेट वीडियो लेकर आया हूं। चैनल पर आपके लिए रोज़ हर दिन वीडियो अपलोड मिलते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको हर दिन की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और चेक करिए कितने क्वेश्चन आपसे बनते हैं और आप कितने नंबर प्राप्त कर पाते हैं, आपका क्या स्कोर रहता है इस वीडियो में, कमेंट करके ज़रूर शेयर करिएगा अपना कमेंट। चलिए शुरू करते हैं। तो पूरा वीडियो देखिए, चेक करते हैं कितने क्वेश्चन आप बना पाते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर, सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में हिस्ट्री का ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ये क्वेश्चन जो है सत्यमेव जयते, ये लिया गया है मुंडकोपनिषद से। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा क्या है? भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा कौन सी है? तो भारतीय दर्शन ये तीनों ही हैं, सांख्य, मीमांसा, वैशेषिक, चार्वाक, ये तीनों ही दर्शन हैं। प्रारंभिक शाखा जो है सांख्य दर्शन है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बुद्ध के उपनिषद इनमें से किससे संबंधित है? बुद्ध के उपनिषद इनमें से किससे संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बुद्ध ने जो अपने उपदेश दिए हैं, जानकारी दी है, वो आचरण की शुद्धता और पवित्रता से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बुद्ध के उपदेश जो हैं ये आचरण की शुद्धता और पवित्रता से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीता था? मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीता था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चंद्रगुप्त मौर्य ने मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र पहली बार जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 78 एडी में। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक 78 एडी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सम्राट अशोक के द्वारा सांची के स्तूप का निर्माण माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रामानुजाचार्य किससे संबंधित हैं? रामानुजाचार्य इनमें से किससे संबंधित हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा विशिष्ट द्वैतवाद से संबंधित हैं रामानुजाचार्य जी। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो का कंदारिया महादेव मंदिर किसने बनवाया है? खजुराहो का कंदारिया महादेव मंदिर जो है यह चंदेल राजाओं के द्वारा बनवाया गया है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला था? चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला था?
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जो चोल थे भारत के दक्षिण भाग में कोरोमंडल तट दक्कन का कुछ भाग। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चोलों का राज्य जो है कोरोमंडल तट दक्कन के कुछ भाग में फैला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मदुरई में मीनाक्षी मंदिर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दक्षिण भारतीय राज्य में उत्तम ग्राम प्रशासन था? कौन सा वह दक्षिण भारतीय राज्य है जहां पर उत्तम ग्राम प्रशासन प्राचीन समय में था? तो चोल साम्राज्य में। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दक्षिण भारतीय राज्य जहां पर उत्तम ग्राम प्रशासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालुक्यों की राजधानी कहाँ पर हुआ करती थी? चालुक्य वंश की राजधानी इनमें से कहाँ पर हुआ करती थी? तो वातापी, चालुक्यों की राजधानी वातापी नामक स्थान पर हुआ करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? तो पुलकेशिन द्वितीय, राइट आंसर है पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का सबसे महानतम शासक था। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्न में से कौन चंदेल शासक जो महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट। इनमें से कौन वह चंदेल शासक था जो महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था? तो यहाँ पर राइट आंसर है विद्याधर। विद्याधर वह चंदेल शासक था जो महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था। अगला क्वेश्चन है, दिलवाड़ा जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? दिलवाड़ा के जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट है, जैन धर्म का सबसे प्रसिद्ध स्थल। राइट आंसर हो जाएगा दिलवाड़ा के मंदिर राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, इब्न बतूता की भारत यात्रा किस शासक के काल में हुई थी? इब्न बतूता, इब्न बतूता की भारत यात्रा जो है मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सल्तनत काल के अधिकांश अमीर एवं सुल्तान किस वर्ग के थे? सल्तनत काल के अधिकांश अमीर और सुल्तान जो थे किस वंश के थे? तो वर्ग के थे। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा तुर्क साम्राज्य से थे, तुर्क वर्ग से थे। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई थी? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा सिंध की विजय कब हुई थी? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा 712 ईस्वी में सिंध की विजय हुई थी। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का आंसर होगा। नेक्स्ट है, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो ऑप्शन नंबर बी उतबी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमेशा गलत होता है कई लोगों का। तो महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार उतबी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोहम्मद गौरी किस दास, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की? मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल और बिहार पर विजय प्राप्त की? तो बख्तियार खिलजी, मोहम्मद गौरी का दास जिसने बंगाल और बिहार पर विजय प्राप्त की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घटना एक परिणाम रहित विजय कथन किस आधुनिक इतिहासकार ने अरबों द्वारा सिंध विजय के संदर्भ में कहा था? एक घटना एक परिणाम रहित विजय कथन किस आधुनिक इतिहासकार ने अरबों द्वारा सिंध विजय के संदर्भ में कहा था? तो ऑप्शन नंबर लेन पूल ने यह बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? तो बाबर का मकबरा भारत में नहीं है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, सवाई राजा जयसिंह द्वारा प्रथम वैधशाला जंतर मंतर में कहाँ पर स्थापित की गई थी? सवाई राजा जयसिंह द्वारा प्रथम वैधशाला जंतर मंतर में कहाँ पर स्थापित हुई थी? तो ये प्रथम वैधशाला जंतर मंतर नाम है जिसका, तो ये स्थापित हुई थी Jaipur, Rajasthan. Option number A प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किसके काल में थे? अष्ट प्रधान मंत्री परिषद इनमें से किसके काल में थी? तो शिवाजी के साम्राज्य में जो उनकी मंत्री परिषद थी, जो अलग-अलग वर्गों के प्रधान हुआ करते थे, वो मिलकर अष्ट प्रधान थे। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, इस्तेमारी बंदोबस्त किसने लागू किया था? इस्तेमारी बंदोबस्त इंपॉर्टेंट है। इस्तेमारी बंदोबस्त जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो ऑप्शन नंबर ब्रिटिश प्रधानमंत्री अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय पामस्टन था। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डलहौजी के काल में ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय किस आधार पर हुआ था? डलहौजी के काल में ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय किस आधार पर हुआ था? तो डलहौजी के काल में ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय कुशासन के आरोप पर हुआ था। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो Chandrashekhar Azad ji. Option number D प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो Lord Cornwallis. Option number B प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी। नेक्स्ट है, नेहरू राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ, यह कथन किसका है? नेहरू राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ, यह कथन मौलाना आजाद का है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है ये। नेक्स्ट देख लेते हैं, महात्मा गांधी के राम राज्य के युगल सिद्धांतक कौन थे? महात्मा गांधी जी के राम राज्य के युगल सिद्धांत कौन थे? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, राम राज्य स्थापित करने के लिए महात्मा गांधी सत्य और अहिंसा का ही प्रयोग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन स्वराज दल से संबंधित नहीं था?
निम्न में से कौन स्वराज दल से संबंधित नहीं था? तो Raja Gopalachari ji, option number C Raja Gopalachari ji जो है स्वराज दल से संबंधित नहीं थे। बाकी मोतीलाल नेहरू, आयंकर जी, विट्ठल भाई पटेल, ये सभी स्वराज दल से संबंधित व्यक्ति थे। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में, ये 13 अप्रैल 1919 को, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे जिन्होंने उनके लिए राजनीति के बारे में जानकारी प्रोवाइड की? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु Gopal Krishna Gokhale ji, option number D प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बहिष्कृत भारत पत्रिका से संबंधित व्यक्ति कौन है? बहिष्कृत भारत पत्रिका से संबंधित व्यक्ति कौन है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा B R Ambedkar ji, option number Bahishkrit Bharat Patrika से संबंधित थे कौन? B R Ambedkar ji. Next question देख लेते हैं, गांधी इरविन समझौते में किस आंदोलन को रोकने का प्रावधान था? तो गांधी और इरविन के बीच में जो समझौता हुआ था उसमें सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोकने की प्रावधान किया गया था। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित की थी? विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित की थी? तो राजा महेंद्र प्रताप सिंह जी ने विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार स्थापित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट है, बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ था? बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ था? तो 1912 में, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, बंगाल का एकीकरण संपन्न हुआ था। नेक्स्ट है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह उद्घोष किसका था? तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह उद्घोष बाल गंगाधर तिलक का है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी जी का ये नारा था। वेरी इंपॉर्टेंटली हमेशा पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, होम रूल लीग आंदोलन सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की थी? होम रूल लीग आंदोलन सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किया था? तो ऑप्शन नंबर एनी बेसेंट ने होम रूल लीग आंदोलन सबसे पहले प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो A O Hume, right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा भाई नौरोजी आमतौर पर किस नाम से जाने जाते थे? उपनाम पूछे जाते हैं। दादा भाई नौरोजी आमतौर पर grand old man of India के नाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन इंपॉर्टेंट है ये। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला विभाजन 1907 सूरत अधिवेशन में हुआ था। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा भगत सिंह जी के द्वारा इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया गया है। नेक्स्ट है, भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? तो अरावली पर्वत श्रृंखला जो राजस्थान राज्य में फैली है, अरावली पर्वत श्रृंखला भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर आधारित है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर आधारित है? इंपॉर्टेंट है, कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर बांध आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल कितना है? भारत में कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल कितना है? तो लगभग 22% टोटल क्षेत्रफल में भारत के वन है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर है। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान लेह, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे 50 gk के क्वेश्चन। टेस्ट वीडियो कैसा लगा आपके लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को अपने ग्रुप में शेयर करें, लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे हर दिन के वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।